1 अगस्त 2023 से अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ को एक्सीड कर जाती है किसी भी प्रीवियस ईयर में, तो आपके लिए मैंडेटरी है ई-Invoice Generate करना। EInvoicing किस तरीके से जनरेट किया जाता है वो आज के सेशन में हम डिटेल में समझेंगे। वैसे तो काफ़ी सारे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर आपको ऑटोमेटिक फैसिलिटी मिल जाती है ई-Invoice बनाने की, जैसे टैली में आप बना सकते हो, बिजी में आप बना सकते हो, जोहो पे बना सकते हो, या फिर और भी काफ़ी सारे आजकल सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं जो आपको ई-Invoice मिनटों में बनाने की फैसिलिटी देते हैं। बट एक दिक्कत होती है उनके साथ, वो सारे ही पेड सॉफ्टवेयर होते हैं। किसी भी फ्री वर्जन में आप फ्री में ई-Invoice नहीं बना पाएंगे। आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं गवर्नमेंट का ऑफिशियल टूल GePP tool, जिसकी हेल्प से आप फ्री में ई-Invoice Generate कर पाएंगे। So without any further ado सीधा स्क्रीन पर चलते हैं, समझते हैं कैसे आपको GePP tool को यूज़ करना होता है और कैसे फ्री में अपना ई-Invoice Generate करना होता है ई-Invoice पोर्टल से। सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर ई-Invoice का जो ऑफिशियल वेबसाइट है einvoice1.gst.gov.in, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे जाके ई-Invoice इनेबलमेंट का फॉर्म आपको दिख रहा होगा, तो सबसे पहले आपको इनेबलमेंट का फॉर्म यहाँ पर भरना है। यहाँ पे आपको अपना GST number डालना है एंड यहाँ पर आपको गो पे क्लिक करना है। यहाँ पे गाइस आपकी बेसिक डिटेल्स आ जाएंगी। बेसिक डिटेल्स पे आप नीचे ऑप्शन आएगा I want to enable my GSTIN for invoicing, इस पे क्लिक कीजिए एंड सेंड OTP आप पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल पे OTP आएगा, वो OTP यहाँ पे आपको डालना है एंड वेरीफाई OTP पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना टर्नओवर देना है करोड़ के अंदर, तो जिस ईयर में आपका सबसे ज़्यादा टर्नओवर गया है आपको वो ईयर यहाँ पे सेलेक्ट करना है। 17, 18, 18, 9, 17 से हमारा GST आया था, तो जिस ईयर में आपका टर्नओवर सबसे ज़्यादा है वो ईयर आप सेलेक्ट कीजिए एंड यहाँ पर उसका जितना भी टर्नओवर वो आपको करोड़ में देना है। सो अगर 10 करोड़ गया उस ईयर में तो यहाँ पे आप 10 मेंशन करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा all the GSTIN of your PAN will enable for e invoicing. जितने भी GSTIN उस पैन नंबर से रिलेटेड है उन सब पे EInvoicing यहाँ पर एप्लीकेबल हो गया है। इसको आपको ओके करना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन में जाना है, पोर्टल लॉगिन पे क्लिक करना है। तो पहले ई-Invoice इनेबलमेंट कर लीजिए अगर नहीं है, उसके बाद में पोर्टल लॉगिन पे आपको जाना है। यहाँ पे आपको अपना GST number अब डालना है, then captcha code डालना है। यहाँ पे दोबारा से सारी डिटेल आएंगी। सेंड OTP पे आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे जो है OTP आएगा, OTP आपको यहाँ पर एंटर करना है। जैसे ही आप OTP verify करेंगे यहाँ पे आपका यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। नोट कर लीजिए, ये यूजर नेम और पासवर्ड आपका EInvoicing का यूजर नेम और पासवर्ड रहने वाला है, इसको नोट करके जरूर रखिएगा। तो मैं जल्दी से क्रिएट करके इसको सेव कर लेता हूँ एंड सेव करते ही आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। दो स्टेप आपको करना है, पहला आपको इनेबलमेंट फॉर्म भरना है, उसके बाद में आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है एंड उसके बाद आपको जाना है पोर्टल पे। यहाँ पे आपको लास्ट में लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे यूजर नेम एंड पासवर्ड जो भी आपने क्रिएट किया उसकी हेल्प से आपको यहाँ लॉगिन करना है। सो गाइस ये हमारा डैशबोर्ड ओपन हो गया, हमने लॉगिन कर लिया इनकम टैक्स पे। अब आपको दोबारा से जाना है एक बार einvoice1.gst.gov.in। यहाँ पे आप हेल्प वाले सेक्शन में जाएंगे, हेल्प में टूल्स में जाना है आपको, बल्क जनरेशन टूल आपको दिख रहा होगा, इस पे आप जाएंगे एंड यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, दोनों ही ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा। एक है GePP tool, दूसरा है बल्क IRN generation. Now हो सकता है आपको एक साथ 100 इनवॉइसेस का IRN एक साथ जनरेट करना हो, एक साथ 1000 इनवॉइसेस का IRN generate करना हो। उस सिनेरियो में आप बल्क IRN generation tool को डाउनलोड करेंगे।
और अगर आपको एक इनवॉइस ही बनाना है या 2-3 इनवॉइसेस बनाने हैं तो उस सिनेरियो में आप जो नॉर्मल GePP tool है इसकी हेल्प ले सकते हैं। सिंपल यूजर फ्रेंडली होता है, इस पे आज हम काम करने वाले हैं। सो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे डाउनलोड पे तो आपको अपनी बेसिक डिटेल्स देनी होगी। आप as a tax payer download कर सकते हैं, टैक्स प्रोफेशनल डाउनलोड कर सकते हैं, या अदर्स पे भी करके आप कोई भी ऑप्शन करके अपना name, email ID, mobile number दीजिए, आपके मोबाइल पे OTP जाएगा, सबमिट कीजिए एंड उसके बाद में आपका डाउनलोड हो जाएगा। हमने ऑलरेडी GePP tool download किया हुआ है। एक्सेल की यूटिलिटी होती है, बहुत सिंपल तरीके से आप जो है ई इनवॉइस बना सकते हैं फ्री में। वो भी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, थोड़ा सा काम लेंदी हो जाता है बट ये काम आपका फ्री में होगा। टैली में देखो ये काम आप एक सेकंड में कर लोगे, लेकिन टैली पेड सॉफ्टवेयर है, बिजी पेड सॉफ्टवेयर है, जोहो में भी फ्री वर्जन में नहीं कर पाओगे, पेड सॉफ्टवेयर में कर पाओगे, क्लियर टैक्स में भी पेड वाले वर्जन में ही कर पाओगे। ये टूल गवर्नमेंट का जो है ये फ्री में काम करेगा आपका। तो इस तरीके से आपका ये टूल ओपन होगा। टूल ओपन करने से पहले एक काम कर लीजिएगा, अपने टूल जो एक्सेल टूल है इसको पे राइट क्लिक करके यहाँ पे प्रॉपर्टीज आएगा, प्रॉपर्टीज में जाके यहाँ पे ट्रस्टेड का ऑप्शन आएगा तो ट्रस्ट पे इनेबल कर दीजिएगा, ट्रस्टेड कर दीजिएगा इस एक्सेल को। उसके बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पे मैक्रो इनेबल का ऑप्शन आएगा, तो मैक्रोज को इनेबल कर दीजिएगा। तो ये दो स्टेप सबसे पहले कीजिएगा। उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में आपको लिस्ट दिखेगी मास्टर्स की। मास्टर में तीन ऑप्शन आएंगे, सप्लायर प्रोफाइल, रिसीपेंट मास्टर और प्रोडक्ट मास्टर। सप्लायर प्रोफाइल यानी जो सेलर है, सेलर की आपको एक बार डिटेल यहाँ पर डालनी पड़ेगी जिसके लिए आप यहाँ पर ई इनवॉइस बना रहे हैं। उसके बाद में रिसीपेंट मास्टर में आपको रिसीपेंट की डिटेल डालनी है, तो रिसीपेंट में मल्टीपल रिसीपेंट भी हो सकते हैं, मल्टीपल रिसीपेंट की डिटेल्स आप डाल सकते हैं। प्रोडक्ट मास्टर के अंदर जो भी आपका प्रोडक्ट है, आइटम है, उसकी डिटेल HSN code के साथ में आपको डालनी पड़ेगी। ये तीनों ही मास्टर आपको सबसे पहले अपडेट करने हैं, उसके बाद ही इनवॉइस आप बना पाएंगे यहाँ पर। तो सप्लायर प्रोफाइल में सबसे पहले हम जाएंगे एंड यहाँ पर ओके करेंगे। सप्लायर प्रोफाइल में आपको सप्लायर का GSTIN, उसका लीगल नेम, ट्रेड नेम आपका ऑप्शनल रहता है, सप्लायर का एड्रेस 1, सप्लायर एड्रेस 2 ऑप्शनल रहेगा। लोकेशन ऑफ सप्लायर यहाँ पर मैंडेटरी है, स्टेट यहाँ पर मैंडेटरी है, पिन कोड क्या होगा ये आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी, लोगो आप अपलोड करना चाहते हो लोगो अपलोड करके यहाँ पे आप सेव कर देंगे। तो मैं एक बार जल्दी से ये डिटेल्स डाल देता हूँ एंड इसको सेव कर देते हैं। Then supplier profile के बाद आपको रिसिपेंट मास्टर में जाना है और जो रिसिपेंट की डिटेल है जिसके लिए आप जो रिसिपेंट है उसकी डिटेल्स आप यहाँ डालेंगे, उसका GST number, legal name, trade name optional रहता है, एड्रेस 1, एड्रेस नंबर 2 ऑप्शनल रहेगा, लोकेशन डालनी है आपको उसकी, स्टेट डालना है, पिन कोड डालना है, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। तो ये बेसिक डिटेल डाल के मैं एक बार सेव कर देता हूँ रिसिपेंट की details. And lastly product master में मैं अपने आइटम की डिटेल यहाँ पर डालूंगा। तो प्रोडक्ट मास्टर में आप जाएंगे, यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट की डिटेल है, प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन है, तो वो जो भी डिस्क्रिप्शन है आपका, जैसे मैं इन GST, ITR and TDS, ये मेरा प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन है। क्या एक सर्विस है तो मैं सर्विस के लिए बना रहा हूँ, अगर आपका गुड्स है तो सर्विस में आप नो कीजिएगा, हमारे केस में सर्विस है तो हम यहाँ पर येस कर देते हैं। सर्विस के बाद इसका HSN code क्या है, तो HSN code जो हमारा है एप्लीकेबल वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। यूनिट्स यहाँ पर मैंडेटरी नहीं होगा क्योंकि सर्विस के केस में यूनिट मैंडेटरी नहीं होता है। और यूनिट प्राइस आप डालेंगे तो हमारा जो यूनिट प्राइस है वो ये रहेगा। GST rate यहाँ पर 18% रहेगा और स्टेट सेस कोई लगता है तो सेस का रेट आप नीचे ऐड कर सकते हैं। एंड ये डिटेल डालने के बाद ऐड टू मास्टर पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये प्रोडक्ट यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। उसके बाद मेन्यू पे जाएंगे तो अब हमने तीनों चीज़ डाल दी है, supplier profile, recipient master and product master. अब चलेंगे ई इनवॉइस की तरफ। न्यू इनवॉइस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कैटेगरी सबसे पहले चूज करनी है डॉक्यूमेंट की डिटेल के अंदर, तो B2B supply है हमारी ये। लीगल नेम यहाँ पे हम डालेंगे, तो आप जैसे सेलेक्ट करोगे बाकी सारी डिटेल्स ऑटोमेटिकली फिल होकर के आ जाएगी। आपका GST number, आपका जो एड्रेस है, रिवर्स चार्ज में आपको सेलेक्ट करना है, रिवर्स चार्ज हमारे केस में एप्लीकेबल नहीं है तो हम नो करेंगे। डॉक्यूमेंट टाइप में आपको सेलेक्ट करना है tax invoice, debit note, credit note, इन सिनेरियो में आप ई इनवॉइस बना सकते हैं। तो टैक्स इनवॉइस हम अभी बना रहे हैं तो हम टैक्स इनवॉइस सेलेक्ट करेंगे। स्टेट हमारा है यहाँ पर और IGST और इंट्रा में नो रहेगा। ट्रांजेक्शन टाइप रेगुलर सप्लाई है हमारी ये। डॉक्यूमेंट नंबर में आपका जो इनवॉइस नंबर है वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। सो ये हमारा इनवॉइस नंबर है this one, वो हम मेंशन कर देते हैं। बाकी डिटेल्स आपकी यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद हमको यहाँ पर आइटम ऐड करना है। सो आइटम ऐड करने के लिए ऐड न्यू आइटम पे हम क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे हमको प्रोडक्ट की डिटेल ऐड करनी है। सीरियल नंबर में आप 1 डाल दीजिए। उसके बाद प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन, जो हमारा प्रोडक्ट हमने अभी सेव किया था उसको आप सेलेक्ट करेंगे तो प्रोडक्ट आ जाएगा। उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन और रिक्वायर्ड है वो भी अभी हमको यहाँ पे फिल करनी है। तो is this service, yes, तो ये सर्विस है, उसका HSN code ये आ गया। यूनिट प्राइस में मैंडेटरी है तो यूनिट में हम यहाँ पर यूनिट्स ही कर देते हैं क्योंकि यूनिट्स में तो वैसे भी कुछ आएगा नहीं सर्विस के केस में। क्वांटिटी कितनी है, 1 है यहाँ पर, और यूनिट प्राइस है 3200, तो gross amount 3220, taxable value 3220, IGST 18% आ गया। और उसके ऊपर क्योंकि सेम स्टेट है, रिसिपेंट सप्लायर सेम स्टेट में है, तो यहाँ पे SGST automatically calculate हो गया 289.8 और CGST भी कैलकुलेट हो गया 289.8 एंड IGST 0 रहेगा। आइटम का टोटल जो है वो आ जाएगा 3799.6 एंड इसको हम क्या कर देंगे, सबमिट कर देंगे। सो यहाँ पे इनवॉइस में आप देखेंगे सारी डिटेल्स आपकी इनवॉइस के अंदर आ जाएगी कि उसका HSN code क्या है, क्वांटिटी क्या है, यूनिट प्राइस, टैक्सेबल वैल्यू। और यहाँ नीचे देखेंगे तो आइटम, टोटल ऑफ आइटम आ गया यहाँ पर 3799, कोई डिस्काउंट है तो वो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो 3799 हमारा इनवॉइस वैल्यू यहाँ पर निकल करके आ जाएगी। और उसके बाद में ई वे बिल की डिटेल अगर आप डालना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके आप ई वे बिल भी जनरेट कर सकते हो। Because हमने सर्विस सेलेक्ट किया इसलिए ई वे बिल की डिटेल नहीं जाएगी, अदरवाइज आप ई वे बिल और ई इनवॉइस दोनों एक साथ यहाँ से वो भी जनरेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आएगा, सबमिट पे आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको प्रीव्यू दिखाया जाएगा इनवॉइस का, जहाँ पर सैलरी की डिटेल होगी, परचेज की डिटेल होगी, डॉक्यूमेंट्स की सारी इन्फॉर्मेशन होगी, आइटम की डिटेल होगी, टोटल इनवॉइस अमाउंट होगा। अगर सारी डिटेल्स ओके हैं तो यहाँ पे कंफर्म पे आप क्लिक करेंगे एंड कंफर्म पे क्लिक करके अब आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप ई इनवॉइस बनाना चाहते हो, दोबारा मेन्यू पे जाना चाहते हो या कंटिन्यू एंट्री करना चाहते हो। तो हम गो टू EInvoice के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे क्योंकि हमारा जो है वहाँ पर जाके हमको अपलोड करना पड़ेगा। अब देखिए, अब हमारा ई इनवॉइस यहाँ से जनरेट होगा। हमने सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल दी। इसके बाद में एक ऑप्शन आएगा वैलिडेट करने का, तो वैलिडेट पे आप क्लिक कीजिए एंड डेटा वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया।
जैसे डेटा वैलिडेशन सक्सेसफुल होगा, ये वही इनवॉइस है जो हमने डाला है। अगर आप देखिए 4 एंट्री 5 एंट्री करना चाहते हैं एक एक करके, वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। चारों पांचों एंट्री आ जाएंगी, सबको वैलिडेट करके सबका जेसॉन एक बार में बना के भी आप अपलोड कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन आ जाएगा प्रिपेयर जेसॉन का। प्रिपेयर जेसॉन पे आप क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे जेसॉन हमारी प्रिपेयर हो गई है, सेव हो गई है। उसके बाद क्या करना है, देखिए डेस्कटॉप पे हमारी जेसॉन फाइल है। आपको जाना है पोर्टल पर, लॉगिन करना है सबसे पहले तो। लॉगिन करने के बाद में ई इनवॉइस पे जाना है, बल्क अपलोड पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे जेसॉन फाइल अपलोड का ऑप्शन आएगा, अपलोड your JSON. यहाँ पे आप वो फाइल सेलेक्ट कीजिए, ये वाली हमारी फाइल है, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करेंगे, ये फाइल आपकी अपलोड हो जाएगी एंड आपका ई इनवॉइस यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा, उसको प्रिंट कर लीजिएगा एंड प्रिंट करके आप जो है अपनी पार्टी को शेयर कर सकते हैं अपना ई इनवॉइस। इतने सिंपल स्टेप से आप जो है ई इनवॉइस बना सकते हैं GePP tool की हेल्प से। अगर आपको कोई भी एरर या इशू आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए क्या दिक्कत आ रही है, मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा उसको सॉल्व करने का। साथ ही में अगर आप GST ITR और TDS सीखना चाहते हैं तो आप चेक कर सकते हैं FinTaxPro का practical course in GST ITR and TDS, जहां पर मैं डिटेल में सारी चीज़ें आपको सिखाता हूँ। बल्क EInvoicing भी सिखाई हुई है। वैसे इसका एक डिटेल वीडियो यूट्यूब पर ऑलरेडी मेरा पड़ा हुआ है, मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे जाकर के आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको बल्क EInvoicing सीखनी की कैसे बल्क EInvoicing, जो मैंने आपको फॉर्मेट्स बताए थे स्टार्टिंग में, 4 फॉर्मेट थे, फॉर्मेट A B C D, तो वहाँ पे मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है, उस वीडियो को आप रेफर कर सकते हो। एक इनवॉइस बनाना है तो वो मैंने आपको आज के प्रोसेस में समझा दिया कैसे आपको एक इनवॉइस बनाना है बिल्कुल ही फ्री में GePP tool की हेल्प से। Guys, me Vivek signing off for now. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय, टेक केयर।